नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। हम संस्कृत के सातवीं क्लास के बारहवें पाठ के बारे में पढ़ेंगे, जिसका नाम है विद्याधनम, जिसमें विद्या रूपी धन के बारे में बताया गया है। विद्या की विशेषता बताई गई है कि विद्या जीवन में कितनी अधिक उपयोगी है और हमारे लिए लाभकारी है। तो चलो हम आगे इस पाठ की शुरुआत करते हैं।
द्वादश पाठ है विद्याधनम। न चोरहार्य न ही राजहार्य न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी व्यय कृते वर्धते एव नित्यम विद्याधनम सर्वधन प्रधानम। न चोरहार्य अर्थात न चोरों के द्वारा चुराने योग्य, न च राजहार्य न राजा के द्वारा छीनने योग्य, न भ्रातृभाज्यम न ही भाइयों के द्वारा बंटवारा करने योग्य, न च भारकारी और न ही भार को बढ़ाने वाली, व्यय कृते वर्धते एव नित्यम प्रतिदिन खर्च करने पर बढ़ने वाली, विद्याधनम सर्वधन प्रधानम। विद्या ऐसा विद्याधन सभी धनों में सबसे प्रधान माना गया है। विद्या नाम नरस्य रूप अधिकम प्रच्छन्न गुप्तम धनम विद्या भोगकारी यश सुखकारी विद्या गुरूणाम गुरु विद्या बंधुजनो विदेश गमने विद्या परा देवता विद्या राजसु पूज्यते न ही धनम विद्या विहीन पशु। विधा विद्या रूप आधिक्य को बढ़ाने वाली, प्रच्छन्न गुप्तम धनम अर्थात छिपे हुए धन के समान है। विद्या भोगकारी विद्या भोगने योग्य है, यश अर्थात कीर्ति को बढ़ाने वाली, सुखकारी अर्थात सुख देने वाली, विद्या गुरुणाम गुरु अर्थात विद्या गुरुओं की भी गुरु मानी जाती है। विद्या बंधुजनों विदेश गमने विद्या विदेश गए हुए व्यक्ति के लिए भाई के समान है। विद्या परा देवता विद्या परा देवता है। विद्या राजसु पूज्यते विद्या राजाओं के द्वारा भी पूजी जाती है, न ही धनम न की धन अर्थात विद्या की पूजा राजा भी करते हैं, न कि धन की। विद्या विहीन पशु और विद्या विहीन व्यक्ति पशु के समान होता है। केयूरा न भूषयन्ति पुरुषं हारा न उज्ज्वला न स्नानम न विलेपनम न कुसुम अलंकृता मूर्धजा वारेण क्या सम अलंकरोति पुरुषं सा संस्कृता धार्यते क्षीयते अखिल भूषणानि सततम वाग भूषणम। न ही बाजूबंद के द्वारा सुशोभित होते हैं, न ही चंद्रो चंद्रमा के समान उज्ज्वल हार सुशोभित होता है, न स्नान करने से, न विलेपन अर्थात किसी प्रकार का लेपन करने से, न ही फूलों के हार के द्वारा।
व्यक्ति का चरित्र सुशोभित होता है। वाराणैक्य सलम सम अलंकरोति पुरुषम या संस्कृता धार्यते। वाणी रूपी संस्कार के द्वारा ही मनुष्य की वाणी रूपी संस्कार के द्वारा ही मनुष्य की शोभा बढ़ती है। क्षीयते अखिल भूषणानि सततम वाग्भूषण वाग्भूषणम भूषणम। बाकी अन्य सभी आभूषण तो समय आने पर नष्ट हो जाते हैं, किंतु वाणी रूपी आभूषण है वो व्यक्ति का कभी भी नष्ट नहीं होता है। इसके बाद हम आगे चलते हैं चौथे श्लोक के ऊपर। विद्या नाम नरस्य कीर्ति तुला भाग्य श्रियं च आश्रयं धनु कामधुता रतिश्च विरहे नेत्रं तृतीयं च सा। सत्कारायतनं कुलस्य महिमा रत्नैर्विना भूषणं तदात्मनुपेक्ष्य सर्व विषयं विद्या अधिकारं कुरु। अर्थात विद्या जो है नर अर्थात मनुष्य में कीर्ति को बढ़ाने वाली होती है। भाग्य श्रेयम च आश्रयम अर्थात भाग्य के क्षीण हो जाने पर या नष्ट हो जाने पर आश्रय प्रदान करती है। धेनु कामधुता अर्थात कामधेनु के समान इच्छा पूर्ति करने वाली गाय है। रतिश्च विरहे अर्थात विरह में सहारा देने वाली होती है। और विद्या तृतीयम चैसा और विद्या तीसरे नेत्र के समान होती है। सत्कारणातम कुल कुलस्य अर्थात सत्कार कुल के लिए सत्कार करने वाली अर्थात आदर प्रदान करने वाली महिमा अर्थात महिमा प्रदान करने वाली। रत्ने बिना आभूषण बिना रत्न का आभूषण है। तदात्मन्य उपेक्ष अर्थात सभी विषयों की उपेक्षा करते हुए सर्व विषयम विद्या अधिकारम कुरु अर्थात सभी विषयों की उपेक्षा करते हुए मनुष्य को विद्या अधिकार पर ही ध्यान देना चाहिए। इस तरह से हमारा ये पाठ समाप्त होता है और हम अगले पाठ के लिए अगले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।